हेलो स्टूडेंट्स, और कैसे हैं आप? देखिए, आज का ये जो वीडियो है इसमें लेक्चर 22 क्लास 12 से रिलेटेड है और आज का जो टॉपिक है इस वीडियो में CHAIN RULE IN DIFFERENTIATION। आज मैं आपको इस वीडियो में CHAIN RULE के बारे में समझाऊंगा, ठीक है। तो देखिए, ये CHAIN RULE मैंने यहाँ भी लिखा है, पहले मैं इसको रीड करके समझाता हूँ और फिर उसके बाद इसको बिल्कुल सिंपल वे में आपको समझा देंगे। देखिए, CHAIN RULE, if f of x and g of x are differentiable functions, two differentiable functions दे रखे हैं f of x and g of x, then fog, fog means f of x and g of x का कंपोजिशन, तो then fog is also differentiable, तो फॉग भी जो है डिफरेंशिएबल होगा। और वो डिफरेंशिएट कैसे होगा? वो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग होगा। ये एक सिंबॉलिकली दे रखा है यहां पर, कहने का मतलब है, फिर से मैं रीड कर रहा हूं इस बात को, if f of x and g of x two functions हैं जो डिफरेंशिएबल हैं, तो इन दोनों का जो कंपोजिशन है वो भी डिफरेंशिएबल होता है, और किस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग? इसके अकॉर्डिंग। मीन्स ये एक सिंबॉलिकली दे रखा है, फॉग का डेरिवेटिव, ये डैश का साइन, फॉग का डिफरेंशिएशन वेरिएबल यहाँ पर x है, ये आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है ना, इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन होता है, इस बात को भी आप नोट करें। तो फॉग का differentiation is equal f dash g x into, फिर उसके बाद जो जी एक्स है उसका फिर से यहाँ अगेन आपका जी एक्स का यहाँ पर इंटू करने के बाद जी एक्स का डिफरेंशिएशन। क्यों? क्योंकि जी एक्स का इसमें डिफरेंशिएशन जी एक्स का नहीं हुआ, ठीक। तो जी एक्स का हम इसमें इंटू करने के बाद फिर जी एक्स का फिर डिफरेंशिएशन, और जी एक्स के अंदर कोई फंक्शन और इन्वॉल्व है तो फिर इंटू करने के बाद में फिर उसके बाद आगे डिफरेंशिएशन। तो एक चेन चलती है इनटू की, ये एक इनटू की चेन चलती है और इस इनटू के बीच में यहाँ एक डेरिवेटिव बीच में हम सेट करते चले जाते हैं, ठीक है ना। इंडिविजुअल अलग-अलग फंक्शंस के हम डेरिवेटिव, कहने का मेरा मतलब ये है कि हम अलग-अलग फंक्शंस के, अ, डेरिवेटिव निकालते हैं और उनको हम प्रोडक्ट उन सब के बीच में हम क्या प्रोडक्ट कर देते हैं, इसी को हम CHAIN RULE कहते हैं। ये जो लिखा हुआ है ये मैंने अभी आपको रीड करके समझाया, ये एक सिंबॉलिकली एक इसको CHAIN RULE को समझाने की यहाँ कोशिश है, लेकिन अब मैं इसको एक बहुत ही सिंपल वे में समझाऊँगा, बहुत सिंपल वे में कि ये CHAIN RULE क्या है उसको आप देखिए जरा। हम फंक्शंस बताएँगे, फंक्शंस में कुछ लूँगा, उसके बाद वो चीज़ क्लियर होगी, ठीक है ना। तो देखिए इसको बिल्कुल सिंपल वे में समझने की कोशिश करते हैं। इसी, इसी जो पूरी जो डेफिनेशन दे रखी है इसको मैं, इसका क्या मीनिंग है इस डेफिनेशन का, इसको सिंपल वे में समझते हैं। देखिए तो पहले तो आप इस बात को समझिए कि CHAIN RULE जो है वो एक से अधिक फंक्शंस किसी कंपोजिशन में अटैच होते हैं तभी CHAIN RULE का इस्तेमाल होता है। पहले तो आप इस बात को समझें, ठीक है ना, और वो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब ये फॉर्मूला क्या है और मैं इसको, मैंने अभी यहाँ भी समझा है इसको, लेकिन अब जब मैं क्वेश्चंस करूँगा जब वो बिल्कुल क्लियर होगा, ठीक है। तो एक से अधिक फंक्शंस जहाँ जब किसी कंपोजिशन के साथ होते हैं अटैच, तब हम CHAIN RULE का इस्तेमाल करते हैं। पहले तो ये समझें आप, ठीक है। और मान लो, और एक उसके बाद क्या है कि जहाँ सिंगल फंक्शन दे रखा है, ओनली वन फंक्शन है, स्टैंडर्ड फॉर्म में है और उसके साथ कोई दूसरा फंक्शन अटैच नहीं है, तब हम CHAIN RULE का इस्तेमाल नहीं करते हैं। सिंगल सिंगल फंक्शन दे रखे हैं, जैसे आपका टेन एक्स है, टेन एक्स है और स्टैंडर्ड फॉर्म में दे रखे हैं ये सब स्टैंडर्ड फॉर्म में, तो टेन एक्स का डायरेक्ट सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, डिफरेंस ये डेरिवेटिव निकल के आ गया इसका, ये हम जानते हैं। हम d n d x e to the power x है तो इसका e to the power x होता है। ये हमने बाई फर्स्ट प्रिंसिपल इनका सबका डेरिवेटिव निकाला है, इसकी एक लिस्ट है और ये सिंगल सिंगल फंक्शन है ओनली। ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दे रखा है ओनली वन, यहाँ एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन दे रखा है ओनली वन फंक्शन है, यहाँ भी ओनली वन फंक्शन है, ठीक है ना। मैं डी एन डी एक्स कहता हूँ, मैं कह रहा हूँ मान लो a to the power x, इसका ए टू the power x और लॉग ई ए, ये आपका सिंगल फंक्शन है। सिंगल सिंगल फंक्शन दे रखे हैं और स्टैंडर्ड फॉर्म में दे रखे हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब क्या है यहाँ पर कि देखिए जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है, एक्स के रेस्पेक्ट में हो रहा है ना, और इस फंक्शन का हो रहा है, तो देखो यहाँ जो वेरिएबल x है ना, तो x जो है वो आपका उसका पावर और कोफिशिएंट दोनों वन नजर आ रहे होंगे आपको हर जगह पर। Coefficient one power one, coefficient one power one, जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है वो वेरिएबल इस फंक्शन में इस फॉर्म में दे रखा है, x जो दे रखा है पावर वन कोफिशिएंट वन। ये एक तरह से स्टैंडर्ड फॉर्म की एक सिंपल पहचान है, आप ऐसे समझिए इसको। और सिंगल सिंगल फंक्शन दे रखे हैं, अकेला फंक्शन दे रखा है, तो यहाँ इस टाइप की जो, अ, ऐसी जब स्थिति आती है तो यहाँ पर हम कभी भी इस CHAIN RULE का इस्तेमाल, यहाँ कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ CHAIN RULE नहीं, ये तो डायरेक्ट फार्मूला आ गया आपका, सिंगल सिंगल फंक्शन है, ठीक है। अब देखिए CHAIN RULE का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं, तो यहाँ CHAIN RULE, CHAIN RULE यहाँ पर नहीं इस्तेमाल होगा, ठीक, यहाँ हम CHAIN RULE नहीं लगाते, ये डायरेक्ट फार्मूला है। अब देखिए CHAIN RULE का इस्तेमाल कहाँ होता है। जैसे अब मैं फंक्शंस, मैंने बताया ना सब फंक्शंस जब एक से दो फंक्शंस, एक से दो फंक्शंस, एक से अधिक फंक्शंस कह सकते हैं, एक से अधिक फंक्शंस किसी कंपोजिशन में, जैसे फॉग है या फॉग दे रखा है, एक से अधिक फंक्शंस, एक से अधिक मतलब टू हो सकते हैं, थ्री फंक्शंस हो सकते हैं, वो किसी, अ, अ, एक दूसरे के साथ किसी, अ, मतलब, अ, सिस्टम में, अ, अटैच दे रखे हों, ठीक है ना, तो वहीं हम CHAIN RULE का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अब इस बात को समझिए, अब इस सारा जो डेफिनेशन है इसको बिल्कुल एक सिंपल वे में समझने की कोशिश करिए। जैसे मैंने लिया आपका e to the power और ये आपका साइन और ये x। अब देखिए यहाँ पर अगर आप इसको देखें तो ये क्या आपका एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, और एक्सपोनेंशियल की पावर जो है ये क्या आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो गया। ये टोटल को अगर देखा जाए तो ये क्या एक्सपोनेंशियल भी है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन भी है, ठीक। मैं लिखना चाह रहा हूं आपका टेन, मैं लिखना चाह रहा हूं आपका, एक मिनट, मैं लिख रहा हूं साइन और ये x, और x को रिप्लेस करके मैं लिख रहा हूं यहां पर साइन और ये लॉग और ये e to the power और ये x, ऐसा कुछ फंक्शन मैंने लिख दिया।
देखिए जरा आप इधर से इसको चेक करिए, तो क्या है ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, एक तरह से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी है। इसके फिर ये जो साइन है, इधर से अगर आप चेक करेंगे तो क्या आप ऐसे देखिए इसको, साइन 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 का जो एंगल है, इस एंगल में लॉग है और लॉग में भी एक्सपोनेंशियल अटैच है। तो यह कितना हो गया, थ्री फंक्शंस हो गए एक तरह से। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो गया ये आपका, ये लॉगरिथमिक फंक्शन हो गया, और लॉगरिथमिक फंक्शन में ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो गया। तो ऐसा कॉम्बिनेशन, जब इस टाइप का कॉम्बिनेशन हो तो इसका डेरिवेटिव इस टाइप से निकाला इन्हीं फॉर्मूलों से जाता है, निकाला यही फॉर्मूले यही लगते हैं, लेकिन डायरेक्ट जैसे यहाँ सिंगल फंक्शन था यहाँ तो और स्टैंडर्ड फॉर्म में था तो इसका डायरेक्ट ये लिख दिया, इसका डायरेक्ट ये लिख दिया, ठीक है ना। लेकिन यहाँ हम डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे इसका, ठीक है ना, तो इसी में हम CHAIN RULE का इस्तेमाल करते हैं। ऐसी जब कंडीशन होती है तो वहाँ CHAIN RULE अप्लाई होता है, यहाँ हम CHAIN RULE का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। और यहाँ सिंगल सिंगल इसमें कोई आवश्यकता नहीं। अब देखिए CHAIN RULE हम कैसे उसका कैसे इस्तेमाल करते हैं और वो उसको हम, अ, फंक्शन, कोई फंक्शन जब ऐसी कॉम्बिनेशन में है तो CHAIN RULE से हम उसका डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं। मीन्स ये जो फॉर्मूला दे रखा है सिंबॉलिकली, इस फॉर्मूले का हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। मीन्स जो आपका जो इस टाइप से जो कॉम्बिनेशन ऑफ फंक्शन बहुत सारे दे रखे हैं, उन फंक्शंस का हम डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं इस फॉर्मूले से, वो देखना है आप जरा। तो इसके टू मेथड हैं, इसके कितने टू मेथड हैं, देखिए जरा। इसके टू मेथड हैं CHAIN RULE का। मैं अब CHAIN RULE पर आ रहा हूं मेनली कि CHAIN RULE का application, application of CHAIN RULE, ठीक है। तो इसके ये दो मेथड हैं और पहला है आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड पहला क्या है? सब्स्टिट्यूशन मेथड, और दूसरा है आपका without substitution. Without substitution, substitution की कोई आवश्यकता नहीं है, मीन्स डायरेक्ट हम एक से अधिक कॉम्बिनेशन ऑफ फंक्शंस हों तो हम उनका डायरेक्ट डिफरेंशिएशन कर सकते हैं। और यहाँ हम सब्स्टिट्यूट करने के बाद करेंगे। तो देखिए जरा अब, तो मैं पहले इसको समझाता हूँ और उसके बाद फिर मैं इसको समझाता हूँ। और ये दोनों किस, दोनों मेथड किसके हैं? CHAIN RULE। ये भी मेथड CHAIN RULE का ही है और ये भी मेथड CHAIN RULE का ही है। दोनों में से आपको जो पसंद आए उससे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। एक से अधिक फंक्शंस जब किसी कंपोजिशन में दे रखे हों, ठीक है ना, वही CHAIN RULE लगता है। ये बार बार मैंने रिपीट कर दी इस बात को। देखो जैसे अब मैंने लिया कोई फंक्शन y is equal और साइन और आपका ये लॉग और ये x, ये कोई फंक्शन लिया। अब इसका डिफरेंशिएशन हमें करना है, ठीक है ना। तो देखो जहाँ जो चीज रिप्लेस हो रही है भाई, स्टैंडर्ड फॉर्म क्या था हमारा, साइन एक्स होता था, फंक्शन ट्रिग्नोमेट्रिक ये होता। अब यहाँ एंगल में साइन एक्स की जगह पर क्या रखा हुआ है, एक्स की जगह पर लॉग एक्स रखा हुआ है यहाँ पर, यही तो है इसमें। जब तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी है और लॉगरिथमिक भी है। इसके एंगल में, इसका जो एंगल है ट्रिग्नोमेट्रिक, इसमें ये लॉग रखा हुआ है। तो जो रिप्लेस है उसी को हम कुछ मान लेते हैं, लेट कर लेते हैं इसको। तो मैंने मान लिया कि u is equal log x, ये कोई एक दूसरा वेरिएबल हमने बीच में ले लिया इसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है ना। तो देखिए जरा, तो y is equal अब ये क्या हो जाएगा, साइन और ये u। भाई हमने इस log x को ये हमने ये लेट किया, ये क्या log x हमने u put कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा, पुट लिख दो यहाँ पर, आप पुट लिख सकते हैं, इधर लिख देता हूं मैं, put u is equal log x, ठीक है ना। इन इसको फर्स्ट नंबर दे दो, इन फर्स्ट इसमें रखा तो देखो क्या हो जाएगा, u is equal log x इसमें रखूँगा तो क्या y is equal आपका साइन u हो जाएगा, हो जाएगा ना। अच्छा, तो y is equal sine u हो गया एक, ये सेकंड, और एक तरह से u is equal आपका log और x हो गया, ये आपका थर्ड हो गया एक तरह से। अब इन दोनों को आप डिफ्रेंशिएट कर दो, अब देखिए ये क्या करा, इस, इससे हमने किया क्या यहाँ पर, इस सब्सटीट्यूशन से ये दो फंक्शंस जो एक साथ जो कॉम्बिनेशन में थे, एक कंपोजिशन था टू फंक्शंस का, उनको मैंने अलग-अलग मान के इसको, जैसे ये log x को हमने u put कर दिया तो u को फिर ये क्या हो गया, एक ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया, ये अब क्या हो गया, ये y is equal sine u एक स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, तो y is equal sine u हो गया और u is equal log x हो गया। तो ये एक तरह से दो फंक्शन सिंगल सिंगल बन गए, जो एक साथ जो अटैच थे उनको हमने सेपरेट करके सिंगल सिंगल फॉर्म में निकाल दिया, और सिंगल सिंगल फॉर्म में निकाल दिया। तो अब हम यहाँ पर जो हमारा जो फर्स्ट प्रिंसिपल से जो हमने एक, अ, फॉर्मूले के जो डेरिवेटिव्स निकाले थे, वो लिस्ट जो थी स्टैंडर्ड फॉर्म की उसमें कन्वर्ट हो गई सिंगल, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया। अब इनका अलग अलग हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो देखिए जरा, तो देखो क्या हो जाएगा आपका, मैं इसको लेता हूं y is equal sine और u, तो देखो यहाँ ये क्या है, u है, तो u के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन होगा इसका, तो differentiating with respect to u, इसको u के रेस्पेक्ट में तो क्या हो जाएगा आपका, ये u लिख दो इसको सही, u भाई y is equal तो ये differentiate with respect to u, तो यहाँ इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ये क्या आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल यहाँ पर क्या है, u है। तो देखो ये क्या हो जाएगा, dy and d u, independent variable के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया जाता है, is equal, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या हो जाएगा, कॉस u। Standard form में क्यों हो गया, u की पावर एंड कोफिशिएंट दोनों वन है, इसलिए ये एक सिंपल एक पहचान है उसको याद करने के लिए और कुछ नहीं, ठीक है ना। ये आ गया आपका। अच्छा, एक इसका तो ये कर दिया, इसका उसके बाद में u is equal ये दे रखा है, u is equal, u is equal आपका log और ये x दे रखा है, तो यहाँ पर फिर से again differentiating with respect to और x, यहाँ x के रेस्पेक्ट में करूंगा, यहाँ इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट वेरिएबल x है, यहाँ क्या x है, ठीक है ना। और स्टैंडर्ड फॉर्म में देखो यार पावर एंड कोफिशिएंट वन, तो देखो d u and d x, यहाँ d y and d u, यहाँ d u and d x, तो यह log x का क्या होता था आपका d and d x, एक बार और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये ऑपरेटर यहाँ लगा दिया, क्या होता था वन अपॉन में x, means आपका d u and d x बराबर वन अपॉन में x हो गया। तो एक तो रिजल्ट ये आया, एक रिजल्ट हमारा ये आया, ठीक है। अब हम इसको देखिए, यहाँ से मैं इसको मिटा देता हूँ, इसको इतना।
तो ये क्या हुआ आपका। अब मैं क्या करूंगा, हमें किसके रेस्पेक्ट में निकालना था इसका डिफरेंशिएशन, भाई क्वेश्चन ये था ना, y is equal आपका साइन और ये लॉग और ये x, question तो ये दे रखा था, हमें डिफरेंशिएशन क्या कर, किसके रेस्पेक्ट में करना था, x के रेस्पेक्ट में निकालना था। तो अब मैं इस पूरे को, इस सिस्टम को और इस सिस्टम को मैं एक साथ ऐसे भी लिख सकता हूं कि dy, y का डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में लिखना था ना, तो dy and dx। भाई क्वेश्चन ये था, इसमें दो फंक्शंस इन्वॉल्व थे, ट्रिग्नोमेट्रिक एंड लॉगरिथमिक, इसका डिफरेंशिएशन हमें करना था, तो डिफरेंशिएशन यहाँ इंडिपेंडेंट वेरिएबल तो x है ना, तो x के रेस्पेक्ट में करना था, तो इस टोटल का हम लिखेंगे कैसे एक साथ, dy and dx, तो ये dy and dx is equal हो जाएगा कि dy and du into du and dx। इस बात को ऐसे लिखा जा सकता है। तो dy से du cancel हो गया, तो dy and इस dy and dx को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, एक, एक तरह से ये भी है। देखो dy and dx को, dy and dx को dy and du and into du and dx, तो ये जो निकल के आ रहा है ये यही सिस्टम है, ये एक सिंबॉलिक लैंग्वेज में जो लिखा हुआ था वो यही है। अब देखिए जरा dy and du, ये जो डेरिवेटिव है इसकी value cos u, cos u रखिए into du and dx, इसकी वैल्यू वन अपॉन में x है इंटू वन अपॉन में x है, ठीक। U हमने क्या माना था, u क्या माना था, log x। अब log x को u की जगह पर log x replace कर दो, तो देखो वन अपॉन में x, वन अपॉन में x आगे लिखा दिया cos और ये log और ये x, ये आपका आंसर हो गया। This is final answer, ये आपका आंसर हो गया। तो ये अभी मैंने एक पहला क्वेश्चन करा है, अभी एक और क्वेश्चन लेते हैं इसको देखिए। अच्छा, तो ये क्लियर हो रहा होगा। अब देखो मैं इसी मेथड से फिर एक और क्वेश्चन लेता हूँ तो और समझ में आ जाएगा अभी। इसके बाद फिर मैं इस मेथड से यही क्वेश्चन फिर मैं इससे करूँगा। देखो मैं मान लो एक क्वेश्चन ले रहा हूँ कि y is equal e to the power और साइन या ले लो कॉस या कॉट ले लो, साइन टेन ले लो या टेन और ये एक्स, ये ले लिया मैंने, ऐसा कोई फंक्शन लिया। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो एक्सपोनेंशियल भी है और एक्सपोनेंशियल फंक्शन में ये आपका क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक है। क्लियर हो गया भाई। अगर हम टोटल फंक्शन को अगर देखें, भाई टोटल फंक्शन को अगर मैं देखूं, इस टोटल को अगर देखूं तो ये एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है और इस एक्सपोनेंशियल में ये जो पावर है, इस एक्सपोनेंशियल फंक्शन का जो पावर है वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो दो फंक्शंस इन्वॉल्व हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं यहाँ पर, तो यही CHAIN RULE लगता है। अब इस CHAIN RULE को हम कैसे लगाएंगे, तो हमें इसका डिफरेंशिएशन, हमें इसका डिफरेंशिएशन करना है विद रेस्पेक्ट टू एक्स। भाई वाई यहाँ डिपेंडेंट वेरिएबल, ये डिपेंडेंट वेरिएबल है और एक्स यहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, इसके रेस्पेक्ट में तो करते हैं हम। तो व-, भाई एक्स के रेस्पेक्ट में करना है, लेकिन हम इसको दो टुकड़ों में अलग-अलग, इन दोनों फंक्शंस को, ये दोनों फंक्शन जो एक साथ हैं, हमें क्या करना है, सब्स्टिट्यूशन मेथड से इनको दो अलग-अलग टुकड़ों में हम बांट देंगे। पहले सिंगल सिंगल फंक्शन बना लेंगे। कैसे, put u is equal tan x, ये मान लिया हमने, u is equal tan x इसमें पुट कर दीजिए, तो जो क्या हो जाएगा, y is equal e to the power और ये u, ठीक, और ये पुट जो किया इसको भी यहां लिख लो, u is equal क्या आपका tan of x। अब इन दोनों का डिफरेंशिएशन कर दो अलग-अलग, तो देखो इसका जब डिफरेंशिएशन, तो यहाँ जो अभी u में हो गया y और u में रिलेशन हो गया, y एंड u रिलेशन हो गया इसमें, तो यहाँ u इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, तो इसका डिफरेंशिएशन देखो जरा, इसका, इसका डिफरेंशिएशन तो देखो dy एक साथ कर दूं मैं, यहाँ लिख देता हूं मैं, क्या किसका, y is equal e और ये u, तो डिफरेंशिएटिंग ऐसे लिख देते हैं with respect to u, u के रेस्पेक्ट में, तो देखो dy and du is equal e की पावर u, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में पावर एंड कोफिशिएंट दोनों वन वन है, तो डायरेक्ट ही होगा यहाँ पर। इसी तरीके से इसका अगेन ये u is equal आपका ये tan of x, तो differentiating with respect to x, ये आपका x के रेस्पेक्ट में होगा, तो du and dx is equal इसका मतलब d and dx और ये tan of x, और tan of x का क्या होता है sec square x, ठीक। उसके बाद फिर हम क्या करते हैं, फिर हम, हमें तो differentiation dy and dx करना था ना, तो हम फिर अब CHAIN RULE का अप्लाई, तो y CHAIN RULE. तो CHAIN RULE अब क्या हो जाएगा एक तरह से कि d y and d x is equal d y and d u into d u and d x. ये यहाँ पर बाई CHAIN RULE चेन चल गई ना एक तरह से, ये आपका ये डेरिवेटिव इनटू ये डेरिवेटिव, और भी कुछ आगे एक से ज़्यादा फंक्शन, टू थ्री फंक्शंस हो सकते हैं, तो ऐसे ही ये डेरिवेटिव, फिर इनटू डेरिवेटिव, फिर आगे डेरिवेटिव, ये एक इनटू का एक चेन चलता है, ठीक है ना। तो d y and d x को मैं ये लिख सकता हूँ कि डी यू से डी यू यहाँ से हम हटा भी सकते हैं, तो d y and d x ही बचा। तो ये जो फॉर्मूला है, ये ही फॉर्मूला वो ये है एक तरह से, ये जो सिंबॉलिक लिखा हुआ है वो ही ये है। तो अब यहाँ वैल्यू रख दो, यहाँ पर देखो ये d y and d u, d y and d u की वैल्यू ये क्या है, ई यू है, E u into d u and d x, ये जो डेरिवेटिव, एक ये डेरिवेटिव, ये दोनों डेरिवेटिव ही तो प्रोडक्ट में है यहाँ पर, ये दोनों डेरिवेटिव का प्रोडक्ट है बस, तो ये तो ई यू हो गया, ई यू, ठीक है ना, इनटू यहाँ ये सेक स्क्वायर एक्स हो गया। और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ई यू को क्या लिख सकता हूँ, यू क्या था, यू हमने टेन एक्स माना था, फिर जो ओरिजिनल वेरिएबल है यू तो केवल CHAIN RULE अप्लाई करने के लिए यू का इस्तेमाल किया जाता है, यू ले लो वी ले लो, ये जो वेरिएबल ये एक मीडिएटर का काम कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा आपका ई और आपका यू, तो ये आपका tan x into sec square x, ये आपका आंसर हो गया। तो हम ऐसे इस तरीके से हम जब टू फंक्शंस या टू से ग्रेटर फंक्शंस एक साथ इन्वॉल्व हों तो उनको हम लेट करके उनको उसमें से कुछ दोनों फंक्शंस को अलग-अलग, जो दोनों एक साथ हैं ना, उनको इंडिविजुअल अलग-अलग सिंगल सिंगल फंक्शन में हम डिवाइड कर देते हैं, बांट देते हैं, और फिर सिंगल सिंगल फंक्शन का अलग-अलग डिफरेंशिएट करते हैं, और डिफरेंशिएट करके जो डेरिवेटिव आता है वही फिर अब वो डेरिवेटिव ही आपका प्रोडक्ट के फॉर्म में, ये फॉर्मूला, यही CHAIN RULE का फॉर्मूला है, इसमें हम यहाँ वैल्यू रख देते हैं, रखने के बाद में फिर आपका जो प्रोडक्ट है वही इस टोटल का डिफरेंशिएशन है, वही differentiation d y and d x, भाई y dependent and x independent variable. तो देखो इसका d y and d x को d y and d u, ये जो यू हमने जो लेट किया था ये वेरिएबल इनटू फिर d u y d x, तो एक डेरिवेटिव ये, एक डेरिवेटिव ये, दोनों डेरिवेटिव, एक ये था डेरिवेटिव, एक ये डेरिवेटिव था, दोनों को प्रोडक्ट करके हमने ऐसे निकाल दिया आंसर इसको। ये सब्स्टिट्यूशन मेथड है, ठीक है ना। अच्छा, अब देखिए ये विदाउट सब्सटीट्यूशन ये मेथड क्या है, इसमें पुट नहीं करना कुछ भी, ये वैल्यू कोई कुछ भी मानना नहीं है। विदाउट सब्सटीट्यूशन इसका ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है, अक्सर हम डायरेक्टली इसी से करते हैं, CHAIN RULE का इस्तेमाल इसी से होता है। तो देखो मैं इस क्वेश्चन को अभी करता हूं, यहाँ पर क्या है, y is equal e to the power और ये आपका टेन और ये x, यही तो है function, y is equal e to the power tan x। अब देखिए जरा, तो इससे हम कैसे करते हैं कि सबसे पहले ये जो दो फंक्शंस जो इन्वॉल्व हैं एक्सपोनेंशियल एंड इसकी पावर में ट्रिग्नोमेट्रिक, एक्सपोनेंशियल और जो ट्रिग्नोमेट्रिक जो फंक्शन है, ये, ये ट्रिग्नोमेट्रिक है और ये टोटल एक्सपोनेंशियल है। तो सबसे पहले इसका जो आउटर जो फॉर्म है इसको हम ये चेक करते हैं कि ये जो है किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है, ये देखना है यहाँ पर। तो अगर हम देखें तो क्या ये इससे मैच नहीं कर रहा कि डी एन डी एक्स और e to the power x is equal e to the power x, क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म इससे मैच नहीं कर रहा क्या ये? देखो ई, यहाँ पर ये ई दे रखा है, ई की पावर यहाँ एक्स, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, पावर वेरिएबल का पावर एंड कोफिशिएंट दोनों वन वन है, देखिए जरा पर, और ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। आप अब यहाँ पर इस बात को ऐसे करिए, क्यों? क्योंकि यहाँ इस x की जगह पर, इस x की जगह पर यहाँ क्या लिखा हुआ है, टेन एक्स, इस x की जगह पर टेन एक्स लिखा हुआ है। तो कुछ नहीं करना हमें, जो चीज रिप्लेस होती है ना उसका डिफ्रेंशिएशन एक बार और कर देना है, आपका काम खत्म हो जाएगा। देखिए जरा मैं कैसे करता हूं इसको, डिफ्रेंशिएटिंग, मैं इसको पहले इधर से मिटाई देता हूं। देखिए यहां करता हूं इसको मैं, क्या है question, y is equal e to the power tan of x। तो देखो ये जो फंक्शन है, ये पूरा फंक्शन, पूरा फंक्शन किससे मैच कर रहा है, डी एन डी एक्स और e to the power x means e to the power x, इससे मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है? केवल x की जगह पर क्या रखा हुआ है, टेन एक्स, यही तो है। तो इसका डिफरेंशिएशन, इस पूर, इसका डिफरेंशिएशन क्या होता था, इसका डेरिवेटिव यही तो निकलता था, e to the power x का derivative e to the power x होता था। तो फिर इस फंक्शन का क्या हो जाएगा, differentiating with respect to x, ठीक है ना, बाई CHAIN RULE, ये भी लिख सकते हैं आप इसको, ठीक है ना, लिखना चाहो तो लिख दो या कोई आवश्यकता भी नहीं है, CHAIN RULE से ही हो रहा है वो तो हिडन है एक बात। देखिए जरा, तो d y and d x is equal d and d x और e to the power tan of x, ऐसे हम लिखेंगे इसको। देखो वाई, वाई है ना, ये वाई, वाई की जगह पे क्या ये फंक्शन है, तो वाई की जगह पर हमने क्या अभी यहाँ ये रख दिया। अब देखिए E d n d x E x is equal E x होता था, तो d n d x E की पावर टेन एक्स क्या हो जाएगा, ई की पावर टेन एक्स हो जाएगा। इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, इस स्टैंडर्ड फॉर्म के अकॉर्डिंग ये इसका ये हो जाएगा। लेकिन क्या इसका रिजल्ट ये लिखने पर इसका ये जो डेरिवेटिव निकाला है तो इसमें e to the power tan x का e to the power tan x तो हो गया, लेकिन इसमें क्या टेन एक्स का डिफरेंशिएशन हुआ, क्या नहीं हुआ ना। तो जिसका डिफरेंशिएशन नहीं हुआ है उसका डिफरेंशिएशन इनटू का साइन लगाइए यहाँ पर, and d n d x, और जो रिप्लेस होता है, या हम ये कह सकते हैं जो रिप्लेस हो रहा है इस एक्स की जगह पे तो टेन एक्स रखा हुआ था, इसी का डिफरेंशिएशन एक बार और कर देंगे, खत्म मामला। इनटू करके क्या हो जाएगा, ई टेन एक्स इनटू और टेन एक्स का ये फिर स्टैंडर्ड फॉर्म में है, ये पूरा ये क्या है फिर स्टैंडर्ड फॉर्म में, power and coefficient one list में आ रहा है जो फर्स्ट प्रिंसिपल वाली लिस्ट, इसका क्या हो जाता है sec square x, this is final answer. ये आपका विदाउट सब्स्टिट्यूशन मेथड है, ये विदाउट सब्स्टिट्यूशन मेथड है, ठीक। तो अब देखिए जरा, कहने का मेरा मतलब है कि जो चीज रिप्लेस हो रही है उसका डायरेक्ट हमने यहां पर किया तो भाई ई की पावर टेन एक्स का हुआ, ई की पावर टेन एक्स, लेकिन टेन एक्स का डिफरेंशिएशन नहीं हुआ ना, तो उसका डिफरेंशिएशन इनटू करने के बाद फिर से उसका डिफरेंशिएशन करेंगे। और मान लो इसमें ये फिर स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, अगर इस स्टैंडर्ड फॉर्म में ये कन्वर्ट नहीं होता, यहाँ पे टेन एक्स, एक्स की जगह पे यहाँ कुछ और होता, तो फिर मैं उसका एक बार और इनटू करके फिर मैं उसका डिफरेंशिएशन करता। अब मैं जैसे एक क्वेश्चन ऐसा भी ले रहा हूं, देखें जरा, अब हम कुछ थोड़ा बड़े-बड़े क्वेश्चंस लेते हैं। तो ये विदाउट चेन, विदाउट सब्स्टिट्यूशन वाला जो मेथड है, इससे ही हम अक्सर क्वेश्चंस इसी से अधिकतर निकालते हैं। देखिए जैसे देखिए जैसे y is equal और ये टेन और ये स्क्वायर और ये आपका x, ये दे रखा है, ऐसा क्वेश्चन दे रखा है, ठीक। तो ये किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है ये देखना है सबसे पहले हमको। इसको मैं ये नहीं लिख सकता क्या कि y is equal tan x पूरे का होल स्क्वायर, और समझने के लिए हम ऐसे ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये जो है फंक्शन किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है, क्या ये ऐसा नहीं है क्या ये हमने standard form d n d x x to the power n n x n minus one होता था कि नहीं होता था, ठीक। मतलब यहाँ x की जगह पर क्या रिप्लेस हो रहा है, टेन एक्स केवल। आप देखें तो यहाँ पर तो ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये भी एक स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो देखिए जरा इससे मैचिंग है कि नहीं, तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, तो देखो differentiating with respect to x by chain rule, ये मैं विदाउट सब्सटीट्यूशन वाले मेथड से कर रहा हूं डायरेक्ट। क्या हो जाएगा, d y n d x is equal d n d x, देखो ये d y n d x ये नोटेशन, और y की जगह पर क्या ये रखा हुआ है, मीन्स टेन एक्स का ये स्क्वायर। तो अब आप देखें जरा इससे मैच करें इसको, मतलब जो फंक्शन दे रखा है उसका जो आउटर जो फॉर्म है वो किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है ये देखना है हमको, और उसी स्टैंडर्ड फॉर्म वाले फॉर्मूले को उसमें लगा दो, बस ये काम करना है। तो देखो जरा ये इससे मैच, देखो x की जगह पर, इस x की जगह पर टेन एक्स रखा है कि नहीं रखा है। देखो अगर यहाँ मैं x रख दूं तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर ऐसा हो जाएगा ये। भाई इस टेन एक्स की जगह पर अगर मैं x रख दूं तो जो स्क्वायर तो है ही, तो एक्स स्क्वायर बिल्कुल सेम बना के नहीं बना ये ऐसा फॉर्मूला। एन की जगह पर टू हो गया, एक्स एन एक्स टू बिल्कुल सेम हो गया कि नहीं होगा, तो इससे मैचिंग है कि नहीं है, केवल x की जगह पर पूरा एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन रखा हुआ है, तो हम इस फॉर्मूले को लगा देंगे तो क्या हो जाएगा आपका टू और टेन और x और आपका ये टू माइनस वन ये लिख दिया जाएगा। लेकिन क्या इसमें टेन का डिफ्रेंशिएशन हुआ क्या, नहीं हुआ ना, टेन का कहाँ हुआ, उसका आउटर जो फॉर्म है मीन्स जो इससे जो मैच कर रहा था उसका डिफरेंशिएशन हुआ। टेन एक्स का, टेन एक्स तो यहां भी है, यहां भी टेन एक्स ही रहा, तो जिसका नहीं हुआ उसी का जो, या जो रिप्लेस हो रहा है ये कह सकते हैं उसका, या जिसका डिफरेंशिएशन नहीं हुआ उसका डिफरेंशिएशन हम एक बार और करेंगे, d n d x into का साइन लगाएंगे एंड टेन और ये एक्स, क्या हो जाएगा आपका टू टेन एक्स, या टू की पावर वन बचेगा, वन को लिखने की कोई जरूरत नहीं है, और टेन एक्स का इस टोटल का यहाँ इंटू करके ये sec square x, this is final answer. तो यही CHAIN RULE है, ये डायरेक्ट मेथड हो गया, ये क्या हो गया, डायरेक्ट मेथड हो गया। अब मैं इसको सब्सटीट्यूशन मेथड से भी कर सकता हूँ इसी क्वेश्चन को, अगर देखो तो देखो कैसे होगा, y is equal आपका टेन एक्स का स्क्वायर, यही तो है, हम इसको पुट कर देंगे यहाँ पर, put u is equal tan x, मैंने ये ऐसा रख दिया ऐसे, ये सब्सटीट्यूशन मेथड से, यही क्वेश्चन सब्सटीट्यूशन से भी हो रहा है, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा सब्सटीट्यूशन से, तो देखो ये आपका y is equal आपका u square हो गया ना, और u is equal हमने जो पुट किया है उसको भी लिख लो यहाँ पर, ये टेन एक्स, ये सेकंड। अब इसको और इसको दोनों को डिफ्रेंशिएट अलग अलग, अब ये सिंगल सिंगल फंक्शन हो गए, y is equal u square, ये एक एल्जेब्रिक फंक्शन हो गया, u square tan x ये आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो गया, सिंगल सिंगल, ये दोनों एक साथ दो फंक्शन जो इन्वॉल्व हो रहे थे उनको मैंने अलग अलग रख दिया। और इसका डिफरेंशिएशन हमें जो करना है इसका किसके रेस्पेक्ट में करना है, एक्स के रेस्पेक्ट में करना था यहाँ पर, तो लेकिन यहाँ हम करेंगे तो पहले यू के रेस्पेक्ट में इसका किसका, यू के रेस्पेक्ट में, और इसका एक्स के रेस्पेक्ट में, तो देखो जरा इसका क्या हो जाएगा d y and d u, तो देखो ये क्या हो जाएगा टू और ये यू, ये हो गया, और इसका d u and d x, x के रेस्पेक्ट में बराबर क्या हो जाएगा आपका सेक स्क्वायर एक्स, ठीक। अब हमें, लेकिन हमें इस, इसका डिफरेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में करना है, एक्स के रेस्पेक्ट में करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये आपका, अब इसको बाई CHAIN RULE, तो d y and d x, इसका क्या करना है, d y and d x, x के रेस्पेक्ट में करना है, तो d y and d x को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, d y and d u into d u into d x, ये दो डेरिवेटिव में ब्रेक हो गया ये, this is CHAIN RULE, इसी को CHAIN RULE कहते हैं, इसी को हम CHAIN RULE कहते हैं, ठीक है ना। यही आपका क्या है, एक CHAIN RULE है। मैं बार बार इस बात को रिपीट कर रहा हूं, CHAIN RULE.
ये, ये वाला जो है ये सिंबॉलिक लैंग्वेज में दे रखा था, यही चीज ये है। अब देखो जरा इसको, तो यहाँ वैल्यू रख दो इसको, d y and d, d y and d u, इसकी वैल्यू ये two u, two u into d u and d x sec square, sec square और एक्स, ये डी यू है, ये आपका डी यू है, तो हो जाएगा टू you. अब टू यू, यू की जगह पर वैल्यू रख दो, क्या यू क्या पुट किया हमने, टेन एक्स, तो टू टेन एक्स और sec square x, this is final answer. देखिए जरा टू टेन एक्स, यहाँ से भी चेक करें, यहाँ से भी चेक करें, दोनों का same answer, two tan x sec square x, two tan x sec square x. ठीक, और मैं क्वेश्चन ले रहा हूं अभी, क्लियर। देखिए मैं क्वेश्चन ले रहा हूं जैसे कि y is equal e to the power और ये आपका टेन और लॉग और ये x, ऐसा ले लिया आप। तो सबसे पहले इस फंक्शन को आप ये देखिए कि इसका जो आउटर जो फॉर्म है वो किससे मैच कर रहा है, किस स्टैंडर्ड फॉर्म से, क्या ये इससे नहीं मैच कर रहा, d x d x d n d x x, इसका differentiation e to the power x, इसका ये डेरिवेटिव ये होता है। तो आप यहाँ जब देखेंगे तो देखो ई, ई, ई दे रखा है ये रहा। अब ई की ये पूरा पावर है और ई की पावर यहाँ x है, तो देखो x की जगह पे क्या रिप्लेस हो रहा है, टेन और ये लॉग और ये x, ये पूरा रिप्लेस हो रहा है यहाँ पर। तो CHAIN RULE लगेगा, वहीं तो CHAIN RULE लगता है। मैंने क्या बताया, सिंगल फंक्शन में थोड़ी लगता है, ये तो हमने पहले ही बताया। तो देखते हैं यहाँ कितने तीन फंक्शंस इन्वॉल्व हो रहे हैं। देखो ये टोटल को अगर हम देखें तो एक्सपोनेंशियल, इस एक्सपोनेंशियल की पावर में ट्रिग्नोमेट्रिक, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में इसका जो एंगल है उसमें लॉग, लॉगरिथमिक फंक्शन, एक साथ एक्सपोनेंशियल, ट्रिग्नोमेट्रिक, लॉगरिथमिक, तो यही CHAIN RULE लगेगा। तो देखो कैसे कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसका जो आउटर जो फॉर्म है वो किससे मैच कर रहा है, इससे, तो इस फॉर्मूले को लगा दो यहाँ पर सबसे पहले, ठीक है। तो differentiating with respect to x. तो देखो d y and d x, मैं डायरेक्ट मेथड से कर रहा हूँ, सब्सटीट्यूशन से नहीं, डायरेक्ट वाले से कर रहा हूँ। देखिए तो डी एन डी एक्स और ई और ये टेन और ये लॉग और ये एक्स, ऐसा है क्वेश्चन, ठीक। अब देखिए यहाँ पर इसका ई एक्स का ई एक्स होता है तो ई टेन लॉग एक्स का ई टेन लॉग एक्स हो जाएगा। सबसे पहले ये फॉर्मूला। अच्छा, अब रिप्लेस जो हो रहा है, रिप्लेस जो हो रहा है वो क्या हो रहा है, एक्स की जगह पर टेन लॉग एक्स हो रहा है। तो जो रिप्लेस हो रहा है वो क्या ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो वो किससे मैच कर रहा है, वो इससे मैच कर रहा है कि डी एन डी एक्स और आपका ये, ये tan x d N d x और टेन एक्स इज इक्वल क्या होता है आपका सेक स्क्वायर एक्स। जो रिप्लेस फंक्शन हो रहा है क्या टेन, टेन का डिफरेंशिएशन टेन एक्स इस फॉर्मूले से मैच कर रहा है, ठीक। तो into d N d x और ये टेन और ये टेन में भी फिर एंगल में लॉग एक्स है, लॉग एक्स भाई इससे मैच कर रहा है ना, इस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है ये, तो यहाँ ये लगेगा। क्लियर हो गया, ये हो गया ये स्टैंडर्ड और टेन एक्स, टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स होता है। अच्छा, अब आगे फिर रिप्लेस हो रहा है इसमें, आगे फिर रिप्लेस हो रहा है। अब इसमें क्या टेन एक्स, टेन एक्स ये स्टैंडर्ड, ये, ये जब तक ये सिलसिला जारी रहता है तब तक के ये फॉर्मूला आगे चल के स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट न हो जाए तब तक यही चेंज चलती जाती है, ठीक है ना। क्या चल रहा है ये आपका ई और ये टेन और ये लॉग और ये एक्स, ये चल रहा है into d N d x और ये टेन और ये लॉग और ये एक्स, ये चल रहा है। लेकिन क्या ये स्टैंडर्ड में आ गया? नहीं आया ना। क्यों? क्योंकि यहाँ टेन एक्स ये स्टैंडर्ड है, टेन और एक्स वेरिएबल जो है वो एक्स की पावर एंड कोफिशिएंट, बार बार कह रहा हूं मैं, स्टैंडर्ड फॉर्म ये है। लेकिन इस एक्स की जगह पर, अब यहाँ इस एक्स की जगह पर यहाँ क्या रखा हुआ है, लॉग एक्स। भाई टेन एक्स, टेन, टेन है और एक्स एंगल में जो है, इस टेन के एंगल में क्या है, लॉग एक्स रिप्लेस हो रहा है। यहाँ, यहाँ इसकी पावर में, यहाँ एक्स ई की पावर में जो है वो रिप्लेस हो रहा था टेन लॉग एक्स। अब यहाँ इस टेन में जो रिप्लेस हो रहा है, यहाँ एक्स की जगह पे ये रिप्लेस, अब यहाँ एक्स की जगह पे यहाँ लॉग एक्स, इस एंगल में ये रिप्लेस हो रहा है, तो अब इसका फिर से होगा into d N d x और लॉग और ये एक्स। क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया? हो गया ना, लॉग एक्स, लॉग और ये एक्स, देखो पावर एंड कोफिशिएंट वन। अब इसके बाद जैसे ही स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, ये चेन जो है यहीं की यहीं रुक जाती है, स्टॉप हो जाएगा, यहीं स्टॉप हो जाएगा, बस इसके आगे हमको अब आगे नहीं जाना, क्योंकि यहाँ जा सक, यहाँ जा रहे थे क्योंकि टेन है ना, टेन के बाद एंगल में रिप्लेस हो रहा था, यहाँ स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं था। जैसे ही स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाए वहीं रोक दो उसको, बस। अब ये प्रोडक्ट हो जाएगा। देखो यहाँ ये इनटू, फिर उसके बाद में ये इनटू, फिर उसके बाद में ये फंक्शन, ऐसे इनटू इनटू ये प्रोडक्ट, ये, फिर ये प्रोडक्ट, फिर ये प्रोडक्ट, ये सारा यही फॉर्मूला है वो CHAIN RULE. तो क्या हो जाएगा आपका, निकाल दो इसको, तो ये आपका ई और ये टेन और ये लॉग और ये एक्स, ये हो गया पहले तो इनटू टेन लॉग एक्स का, टेन एक्स का क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर और ये लॉग एक्स, चेक करें, ठीक, क्यों ऐसा कर, ये लॉग एक्स हो गया, उसके बाद में हाँ इसको और करो, फिर इसका क्या हो जाएगा लॉग एक्स का वन अपॉन में एक्स, ये आपका आंसर हो गया, ठीक। क्योंकि हमने जब सबसे पहले यहाँ किया, ये, ये जब किया, इसका ये फॉर्मूला लगाया तो ये किया, तो यहाँ जब एक्सपोनेंशियल का ही तो हुआ भाई, एक्सपोनेंशियल का ही तो डिफरेंशिएशन हुआ था। ये टेन एक्स का कब हुआ था, टेन एक्स तो यहाँ भी टेन एक्स था, टेन एक्स यहाँ भी है, तो इस टेन एक्स को इंटू करने के बाद फिर हमने ये टेन एक्स, टेन एक्स का किया, जैसे मैंने ये इसको मैंने यहाँ लिख दिया ये, ये और ये टेन एक्स का किया तो टेन एक्स का हो गया। लेकिन टेन एक्स का होने के बाद में देखो यहाँ टेन एक्स का सेक स्क्वायर और लॉग एक्स, लेकिन लॉग एक्स रह गया और लॉग एक्स का नहीं हुआ तो फिर इंटू लॉग एक्स का, फिर ये लॉग एक्स का किया तो वन अपॉन में एक्स, मतलब यहाँ स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, यहीं रोक दो इसको, ठीक है ना। तो ई, ई की पावर टेन एक्स, ई की, ई की power ten x log x इसका हुआ, फिर टेन एक्स लॉग एक्स का नहीं हुआ था तो उसका यहाँ किया, यहाँ करने के बाद में फिर टेन एक्स का हो जाएगा, यहाँ फिर लॉग एक्स का नहीं होगा तो फिर लॉग एक्स का किया, और फिर सारा रिजल्ट ये आंसर आ गया। This is chain rule. Clear. आगे देखिए और क्वेश्चंस। अब मैं ले रहा हूँ जैसे देखिए मैं क्वेश्चन ले रहा हूं कि log sec x plus tan x, log और sec x और प्लस tan x, इसको y मान लो, क्या मान लो, y मान लो। Differentiate, differentiating with respect to x, x variable है ना, तो x के रेस्पेक्ट में y CHAIN RULE, ठीक। देखिए यार, तो dy and dx, dy and dx, sorry y और लिखो ना, dy and dx, y क्या है, ये फंक्शन है, तो मैं इसको ये भी लिख सकता हूँ कि d and dx log sec x और प्लस tan x। अब फिर से देखिए जरा, ये सबसे पहले स्टार्ट, सबसे पहले स्टार्टिंग जब हम क्वेश्चन को, जो भी क्वेश्चन दे रखा है, जैसे ये क्वेश्चन दे रखा है, तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का जो आउटर फॉर्म है उसे चेक करिए, वो किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है। देखिए जरा, ये क्या इससे मैच नहीं कर रहा कि डी एन डी एक्स और लॉग और ये एक्स क्या इससे मैच नहीं कर रहा, इसका वन अपॉन में एक्स होता है, ये हमने बाई फर्स्ट प्रिंसिपल देखा है। देखिए जरा, देखिए मैचिंग हो रही कि नहीं हो रही। देखिए लॉग इधर से डायरेक्शन, इधर से हर फंक्शन को आपको लेफ्ट हैंड साइड से ही चेक करना है, लेफ्ट हैंड साइड से उसके फॉर्म को देखना है, आउटर फॉर्म। तो देखो लॉग, लॉग एक्स, ये जो एक्स है ये तो स्टैंडर्ड में है ना, एक्स वेरिएबल जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है वही एक्स यहाँ दे रखा है। ये जो एक्स है इस एक्स की जगह पर ये टोटल लिखा हुआ है। देखो लॉग, लॉग लॉगरिथमिक फंक्शन हो गया, इसका मतलब है भाई लॉग दे रखा है तो लॉगरिथमिक फंक्शन हो गया, लेकिन ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है और यहाँ एक्स की जगह पर ये sec x plus tan x लिखा हुआ है, means x is equal sec x और प्लस tan x, ये रिप्लेस हो रहा है, तो इसी का डिफरेंशिएशन एक बार और हो, हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया इनटू, यहां पर इनटू, ठीक है ना, तो ये यहां होगा। अब जो रिप्लेस क्या हो रहा है, ये रिप्लेस हो रहा है ना, तो डी एन डी एक्स और sec x और प्लस का ये आपका tan x। इसके आगे भी बढ़ेंगे फिर ये, अब इन दोनों में रिप्लेस कुछ हो रहा है क्या, नहीं हो रहा, क्योंकि ये अपने आप में स्टैंडर्ड फॉर्म में है। जैसे ही स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाए फंक्शंस वहीं रोक दो, देखें जरा, ये जो वेरिएबल है, इस variable power coefficient, power coefficient one one है, वन वन है, स्टैंडर्ड फॉर्म में है, ये दोनों स्टैंडर्ड फॉर्म में है। क्यों? क्योंकि डी एन डी एक्स, इसको मैं ये यहाँ पर, क्योंकि डी एन डी एक्स और सेक एक्स, सेक एक्स का क्या होता है आपका, सेक एक्स और ये टेन एक्स ये होता है, और डी एन डी एक्स और टेन और एक्स का क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, ये डिफरेंशिएशन सेक एक्स का सेक एक्स टेन एक्स, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, power one coefficient one, power one coefficient one. ये समझाने का एक मेरा एक तरीका है स्टैंडर्ड फॉर्म की पहचान, जो वेरिएबल है जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है। देखिए आप बिल्कुल ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो देखो यहाँ पर power one coefficient one, power one coefficient one दोनों। तो अब इसके बाद हम अगर यहाँ ऐसा होता कि सेक और यहाँ पर सेक में और ये एंगल में e to the power x कोई फंक्शन ऐसे होता या कुछ और फंक्शन होता, यहाँ पर कुछ और रिप्लेस हो रहा होता, या सेक और एक्स और ये स्क्वायर ऐसा हो रहा होता, तो फिर मैं इसका एक बार और करता, इनटू करने के बाद d n d x, d n d x और एक्स स्क्वायर ऐसा लिख देता। फिर मैं उसको जो चीज रिप्लेस है उसी का, या ई एक्स है तो यहाँ ई एक्स लिख देता, और फिर ई एक्स जो है ना अपने आप में फिर स्टैंडर्ड फॉर्म में कोफिशिएंट वन पावर वन, तो वहीं रोक दो, फिर यहाँ पर रोक देते, लेकिन यहाँ आगे बढ़ने की जरूरत नहीं, यहीं स्टैंडर्ड में आ गया, ठीक है। तो हम इसको आगे नहीं ले जाना इसको फिर से, ठीक। तो अब देखिए जरा, तो दो फॉर्मूले लग रहे हैं यहाँ पर, तीन, ये स्टैंडर्ड लग रहा है, एक ये भी लग रहा है, एक ये भी लग रहा है, तीन फॉर्मूले इसमें लग रहे हैं। तो देखिए d n d x log x का क्या होता है, वन बाई एक्स, तो इस एक्स की जगह पर ये पूरा है sec x plus tan x, तो लॉग एक्स का वन बाई एक्स, तो log sec x plus tan x का वन अपॉन में sec x plus tan x ये हो जाएगा, क्लियर, ठीक। इनटू, ये इनटू है प्रोडक्ट। अब इन दोनों का अलग अलग कर दें हम, तो अलग करने पर देखो डी एन डी एक्स, और मैं इसको ऑपरेटर को, ये जो ऑपरेटर है डिफरेंशियल ऑपरेटर जो है डी एन डी एक्स, इसको मैंने दोनों के साथ, दोनों टर्म्स के साथ अलग अलग बांट दिया। ये हम जानते हैं फंडामेंटल रूल्स जो हमने बताए थे कि दोनों टर्म्स प्लस माइनस में दो या तीन हो तो उसको डिफरेंशियल ऑपरेटर को हर के साथ, हर एक के साथ लगा दीजिए, डी एन डी एक्स और ये टेन ऑफ एक्स, तो देखिए जरा वन अपॉन में सेक एक्स और प्लस टेन एक्स इंटू ये, अब देखो यहाँ पर ये स्टैंडर्ड फॉर्म, इसका फॉर्मूला ये होता है, इसका फॉर्मूला ये है, ये स्टैंडर्ड में है, अब आगे नहीं बढ़ना, तो अब क्या क्या हो जाएगा आपका? सेक एक्स और plus tan x, sec x into tan x, sorry tan x और प्लस यहाँ इसका क्या होता है sec square x, sec square x, ये आ गया। क्लियर? देखिए इसमें से कॉमन आ रहा है, सेक एक्स कॉमन आ रहा है ऊपर से, तो कॉमन आने पर हम इसको और आगे क्या लिख सकते हैं, ऊपर से कॉमन लेने पर देखो सेक एक्स कॉमन आया तो क्या बचा अंदर, टेन एक्स और प्लस सेक एक्स ये बचा, और अपॉन में ये चल ही रहा है यहाँ पर सेक एक्स और प्लस टेन एक्स, इससे ये कैंसिल आउट, तो रिजल्ट हमारा क्या आया, is equal sec x, क्या आया sec x, this is final answer. ठीक है, तो ऐसे ये क्वेश्चंस, इस टाइप से क्वेश्चंस करने हैं। ये आप बात क्लियर हो रही होगी आपको, देख लीजिए। और इसको मतलब किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है, सबसे पहले उसका जो आउटर फॉर्म है बस ये देखना है। आप इसको सब्सटीट्यूशन से कर दो, सब्सटीट्यूशन से कर दो या विदाउट सब्सटीट्यूशन से कर दो, ठीक है ना, किसी भी तरीके से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। और जैसे मैं लेता हूँ, मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ जैसे कि, अ, y is equal, y is equal और ये साइन इनवर्स और आपका ये x की पावर थ्री, ये देखिए जरा, तो यहाँ आप देखिए जरा, सबसे पहले क्या बताया मैंने, सबसे पहले हमको ये देखना है कि ये किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है। सबसे पहले इसका जो आउटर फॉर्म है, ये जो आउटर जो फंक्शन है पूरा, जिसमें भाई अब ये अगर आप, अगर हम यहाँ देखें तो ये क्या इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है और उसमें एक ये एल्जेब्रिक फंक्शन है, ये टू फंक्शंस का कॉम्बिनेशन है।
इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस साइन का और एल्जेब्रिक फंक्शंस, इन दोनों का एक कंपोजिशन दे रखा है, ठीक है। तो ये टोटल जो फंक्शन है वो किससे, किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है, वो क्या इससे नहीं मैच कर रहा? D N D x sine inverse one upon sine inverse x, ये आपका वन अपॉन में root one minus x square, इसका डेरिवेटिव जो स्टैंडर्ड फॉर्म है वो ये होता है इनवर्स फंक्शन का। देखो जरा यहाँ पर, अब देखो ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, जो वेरिएबल है, वेरिएबल को आप चेक करिए, x के रेस्पेक्ट में जो हो रहा है वो x जो है यहाँ पर जो x दे रखा है power one coefficient one means standard form में इसका ये होता है डेरिवेटिव, ये इसका डेरिवेटिव ये डायरेक्ट है, ये बाई फर्स्ट प्रिंसिपल हमने निकाला है, ठीक। अब जा देखिए तो यहाँ कुछ चेंज हो रहा है, यहाँ इस x की जगह पर x क्यूब ये रिप्लेस हो रहा है एक तरह से। तो जो देखो यहाँ x की पावर यहाँ बढ़ गया ना, तो यहाँ CHAIN RULE लगेगा, ये रिप्लेस हो रहा है, इसी का डिफरेंशिएशन एक बार और हो जाएगा। तो देखिए जरा, तो differentiating with respect to x by chain rule dy and dx is equal dn dx sin inverse और x का पावर ये थ्री, ठीक। तो किससे मैच कर रहा है इसका आउटर फॉर्म, इसका आउटर फॉर्म इस फॉर्मूले से कर रहा है, तो इस फॉर्मूले को लगाओ पहले, सबसे पहले ये फॉर्मूला लगेगा। लगते वही है CHAIN RULE में भी वो सब स्टैंडर्ड फॉर्म ही लग रहा है, लेकिन हम उनको अलग-अलग जो सारे फंक्शंस हैं, जितने भी फंक्शंस कंपोजिशन में दे रखे हैं, उन सब का डिफरेंशिएशन हमको अलग-अलग करना पड़ता है। और सारे सब, सब फंक्शंस का जब हम अलग-अलग डिफरेंशिएशन कर देते हैं, मीन्स उन सब का अलग-अलग डेरिवेटिव निकाल देते हैं, उन सब डेरिवेटिव को फिर हम प्रोडक्ट करके एक साथ आंसर लिख देते हैं। यही CHAIN RULE है। उन सब डेरिवेटिव को हम प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख देते हैं। तो एक प्रोडक्ट चलता है इनटू, फिर उसके बाद दूसरा डेरिवेटिव, फिर इनटू, फिर उसके बाद में फिर इनटू, एक मतलब इनटू की चेन चलती है। दिस इज CHAIN RULE, यही CHAIN RULE है, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखो जरा, तो इसका अब देखो यहाँ रिप्लेस क्या हो रहा है, यही तो रिप्लेस हो रहा है। रिप्लेस जो हो रहा है आपका, ये रिप्लेस हो रहा है, ये मैंने लिखा, इसी का डिफरेंशिएशन आगे अगेन होगा।
इसी का फिर से डिफ्रेंशिएशन, तो डी एन डी एक्स और एक्स क्यूब, और ये सिलसिला, ये सिलसिला जो है, ये चेन चलने का, इनटू फिर इनटू फिर इनटू फिर इनटू, ये कब तक चलता है ये भी मैंने बताया कि जो है वो फंक्शन जो लास्ट वाला है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में जब तक कन्वर्ट नहीं होता तब तक हम उसको करते चले जाते हैं इस सिस्टम को। तो यहाँ अब यहीं रोक देंगे हम इसको, यहीं स्टॉप कर देंगे। क्यों? क्योंकि ये एक अपने आप में स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। ये किससे मैच कर रहा है? D N D x x n n x n minus one, इसमें ये फार्मूला लगेगा, डायरेक्ट है भाई। एक्स, एक्स है, एक्स की पावर थ्री या एक्स की पावर एन, तो एन की जगह पे यहाँ क्या है, थ्री है भाई। एन इज इक्वल यहाँ क्या है, थ्री है यहाँ पर, ठीक हो गया नहीं आपका, क्या हो गया, तो इसका साइन इनवर्स एक्स का वन अपॉन में root one minus x square होता है, तो इसका क्या हो जाएगा पूरे का यहाँ से यहाँ तक क्या हो जाएगा, ये वन अपॉन में वन माइनस और एक्स स्क्वायर, और यहाँ एक्स की जगह पर ये रखा हुआ है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा एक तरह से, तो एक्स थ्री का स्क्वायर हो जाएगा ये, क्लियर। इनटू यहाँ इसका थ्री आगे आएगा, n x n minus one, तो थ्री एक्स और थ्री और ये माइनस वन, ये हो जाएगा। आगे three x square into into क्या ये वन अपॉन, अपॉन में लिख दो, बट डायरेक्ट लिख दो भाई, थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में रूट वन माइनस और ये एक्स और ये आपका सिक्स हो गया। This is final answer, this is final answer. यही आपका प्रोडक्ट रूल है, ओ सॉरी यही CHAIN RULE है, मतलब प्रोडक्ट ही होता है उसमें CHAIN RULE में, ठीक है ना। एक तरह से प्रोडक्ट में देखो ये फंक्शन ये यहाँ करा, फिर इनटू, फिर ये करा, फिर इनटू, प्रोडक्ट ही चलता है, प्रोडक्ट की चेन चलती है इसमें CHAIN RULE में, तो यही CHAIN RULE है। ये आंसर यहाँ पर, यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, पावर का पावर मल्टीप्लाई हो गया, आंसर आ गया। आगे एक क्वेश्चन और देखते हैं, एक दो, जैसे मैं क्वेश्चन लिखे देता हूँ, जैसे एक क्वेश्चन ले लेते हैं हम, या लाइन खींच देते हैं। जैसे क्वेश्चन लिया मैंने कि आपका x, x square plus x plus one, x square plus x plus one और इसका पावर ये फोर, ये y is equal कोई फंक्शन दे रखा है ऐसा। दूसरा question, y is equal sine, sine है और साइन के अंदर m और साइन इनवर्स, साइन इनवर्स और ये x ऐसा दे रखा है कोई फंक्शन ऐसा है। एक फंक्शन ऐसा है, क्वेश्चन ये थ्री कि e to the power y is equal e to the power x और साइन और आपका लॉग एक्स ले लिया मैंने इसके एंगल में, साइन के एंगल में, या आप साइन एक्स ही ले लो, ऐसा करिए साइन एक्स, ठीक है, इतना ही ले लो। ये इनटू में है, ये दोनों यहाँ x and sine x into में। देखिए जरा ये क्वेश्चंस कैसे होंगे, फिर से वही प्रोडक्ट, वो CHAIN RULE से ही। तो देखिए जरा, जैसे इस क्वेश्चन को देखें, किससे मैच कर रहा है भाई? ये पूरा जो ब्रैकेट के अंदर पूरा आउटर उसको फंक्शन को देखिए, आउटर फंक्शन सबसे पहले आउटर जो फंक्शन है भाई एक तरह से क्या है ये पूरा, ये जो अंदर जो रखा हुआ है ये पूरा एक तरह से ये u मान लो, u is equal आपका x square plus x plus one, तो एक तरह से ये ये पूरा जो एक्सप्रेशन है और इसकी जगह पर u मान लिया तो ये क्या हो जाएगा एक तरह से y is equal आपका u की पावर फोर ये हो जाएगा। तो ये किससे मैच कर रहा है? ये इससे मैच कर रहा है आपका, ये किससे मैच कर रहा है? D N d x x n n x n minus one, इससे मैचिंग है इसके। देखो जरा वेरिएबल पावर एन की जगह पर फोर है, ठीक, क्लियर हो गया। इस ये फॉर्मूला सबसे पहले इस फॉर्मूले को लगाएंगे हम यहाँ पर, तो डिफ्रेंशिएटिंग तो by chain rule, by chain rule क्या हो जाएगा, d y and d x, direct लिख दिया मैंने differentiating with respect to x, उसको लिख लेना आप, ठीक है ना। D y and d x, x तो आपका d n and d x x और इस वाई की जगह पर x square plus x plus one, इसका पावर फोर। देखें जरा फोर आगे आएगा ये फॉर्मूला, तो देखो फोर और ये एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और प्लस वन और आपका फोर माइनस वन ये लगा। लेकिन इसको लगाने से क्या इसके अंदर जो एक्सप्रेशन दे रखा है इसका डिफरेंशिएशन हुआ क्या? नहीं, एक्स स्क्वायर का कोई, इस एक्स स्क्वायर में कोई चेंज नहीं है, एक्स में कोई चेंज नहीं है, वन में कोई चेंज नहीं है। भाई जो रिप्लेस हो रहा है इसके अंदर इसी इसका कहाँ हुआ, तो इनटू बस उसी का जो जहां नहीं हुआ उसी का करना है, सीधा सा है। डी एन डी एक्स और एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और प्लस वन, ये आ गया। देखो जरा फोर और ये आपका x square plus x plus one और इसका पावर ये थ्री। तो देखो ऐसा करने से, इस फॉर्मूले को लगाने से तो ये आ गया, लेकिन इसका अंदर का कहाँ हुआ था जो रिप्लेस हो रही थी वैल्यू, तो उसी के लिए फिर हम इनटू करके अगेन हम अब जो यहाँ अलग अलग फंक्शन अलग अलग टर्म्स हो गए, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया, तो डी एन डी एक्स जो आपका जो डिफरेंशियल ऑपरेटर है हर एक के साथ अटैच कर दो, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ कि d N d x x square plus d N d x x plus d N d x, मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ इसको, नहीं तो आप डायरेक्ट लिखना फिर आगे चल के, ठीक है ना। आपका ये क्या हो जाएगा, ये फोर और ये आपका x square plus x plus one का क्यूब इंटू, देखो यहाँ पर भी यही फॉर्मूला लग रहा है, x की power n, n x minus है तो यहाँ x की पावर टू है तो टू बाहर आगे आएगा और x to minus one, और देखो यहाँ पावर वन तो देखो वन इंटू यहाँ डायरेक्ट वन हो जाता है, इसका वन लिख दो, डायरेक्ट लिख दो, हो जाता है ना, वन आगे आएगा, वन माइनस वन, एक्स की पावर जीरो, एक्स की power zero, one, one into one, one, और यहाँ प्योर कांस्टेंट है। क्या यहाँ वेरिएबल है क्या जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है, जिस इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रेस्पेक्ट में हो रहा है डिफरेंशिएशन, क्या वहाँ एक्स कहीं वेरिएबल नज़र आ रहा है क्या, तो डायरेक्ट जीरो, ये हमने बताया था पहले। तो ये बचा केवल, तो इसका आंसर एक तरह से ये हो गया कि ये मैं इसको, ये क्या बचा टू, टू और ये आपका x बचेगा, टू एक्स बचेगा, टू एक्स और प्लस वन और इन टू फोर को और आगे लगा दो, ये फोर है ना, ये फोर, फोर और आपका ये x square plus x plus one और इसकी power three. This is final answer. ऐसे क्वेश्चंस को करना है ऐसे। ये आपका CHAIN RULE है, बाई CHAIN RULE question ऐसे होना है। आगे वाला जैसे बस यही देखना है कि क्या मैचिंग है, किससे मैच कर रहा है, और कुछ करना ही नहीं है। देखिए अब जैसे सेकंड क्वेश्चन इसको देखते हैं, क्या है y, इसको मिटा ही देता हूं मैं यहाँ से, ये वाला question y is equal sine, sine के साइन है और साइन के एंगल में m इंटू साइन और इनवर्स x, ऐसा क्वेश्चन है। तो सबसे पहले अगर आप इसको देखें तो ये किससे मैच कर रहा है, बस वही देखना है। ये पूरा फंक्शन देखेंगे, डायरेक्शन इधर से, इधर से ही चेक करना है। इधर से क्या लिखा हुआ है यहाँ, sine, y is equal sine, क्या है y is equal sine, sine है और साइन के ये क्या है, एंगल के अंदर है ये सब कुछ एंगल में दे रखा है, तो किससे मैच कर रहा है, d n d x sine x is equal cos x. क्या इस फॉर्मूले से मैच नहीं कर रहा है ये क्वेश्चन, इस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच नहीं कर रहा, क्या कर रहा है ना। तो सबसे पहले इस पूरे में ये पूरा जो फंक्शन है, टोटल जो फंक्शन है वो इससे मैच कर रहा है, तो ये फॉर्मूला लगा दो सबसे पहले। देखो तो differentiating with respect to x, x variable है, एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे, बाई CHAIN RULE, तो क्या हो जाएगा, d y and d x is equal d n d x और ये साइन एम साइन इनवर्स और ये एक्स, ये हो गया, ठीक है। आगे अब साइन एक्स का कॉस एक्स, साइन एक्स का क्या होता है, कॉस एक्स। देखो साइन और एक्स, एक्स साइन एक्स का कॉस एक्स, तो देखो एक्स की जगह पर क्या रिप्लेस हो रहा है, ये पूरा एक्स इज इक्वल क्या रिप्लेस हो रहा है, एम साइन इनवर्स एक्स, ये रिप्लेस हो रहा है। तो देखो साइन एक्स का कॉस एक्स, तो इस sine m sine inverse x का cos m cos sine inverse x ये हो जाएगा, ठीक है ना। इसका फिर ये हो जाएगा, साइन का कॉस में बदल जाता है, एक्स में कोई चेंज नहीं होता, तो क्या हो जाएगा आपका कॉस एम और साइन इनवर्स एक्स, ये हो गया इस फॉर्मूले से, इस स्टैंडर्ड फॉर्म से। अच्छा अब आगे इससे जब मैंने इसको ऐसे चेंज किया तो क्या इसमें साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन हुआ क्या, नहीं हुआ ना, तो उसका फिर से करना है, बस जो रिप्लेस हो रहा है, या ये कह सकते हैं जो रिप्लेस हो रहा है उसका, और या इनटू करने के बाद या इनटू करिए और डी एन डी एक्स और एम और साइन इनवर्स और ये एक्स। अब ये आगे देखो एम कांस्टेंट है तो इस एम कांस्टेंट को आप बाहर भी रख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको हम m d n d x ऐसा भी लिख सकते हैं इसको। एम को बाहर निकाल दो, कांस्टेंट है ना, कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हैं। अब इसके बाद आगे कुछ इसमें रिप्लेस हो रहा है क्या, देखिए साइन इनवर्स एक्स नहीं हो रहा है, स्टैंडर्ड में हो गया। वेरिएबल का पावर देखिए, वेरिएबल जो है यहाँ पावर एंड कोफिशिएंट वन, जैसे वेरिएबल पावर कोफिशिएंट वन आ जाए वहीं रोक दो। अगर यहाँ ऐसा होता कि साइन इनवर्स और ये लॉग और एक्स ऐसा कुछ हो रहा होता, साइन है और इनवर्स है और फिर यहाँ लॉग एक्स है, तो ये रिप्लेस हो रहा, तो फिर मैं इनटू करके और डी एन डी एक्स और लॉग और एक्स इसका और करता, जो रिप्लेस हो रहा है वही करते चले जाते हैं, और फिर लॉग एक्स, फिर लॉग एक्स की पावर वन एंड कोफिशिएंट वन, तो यहाँ फिर उसके बाद फिर यहाँ इसको रोक दो, फिर उसके बाद नहीं बढ़ाना, ठीक है, यही काम करना है, तो ऐसा यहाँ कुछ है नहीं, ठीक है ना, यहीं तक है ये। तो ये क्या हो गया आपका कॉस, जब एम है ना, एम को सबसे आगे लिखो, m cos m sine inverse x, ये तो है ही। अब इसका D N d x sine inverse x, इसका क्या होता है, ये किस स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है, sine inverse x one upon में root one minus x square, इसका ये डिफ्रेंशिएशन होता है, तो ये फॉर्मूला इसमें यहाँ डायरेक्ट लग जाएगा। तो इंटू एम जो है ना वो आगे लिख दिया वन अपॉन में root one minus x square, बस ये आपका आंसर हो गया, this is final answer. इसको वन को हटा गया, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि m cos m sine inverse x upon में root one minus x square, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, ये आंसर हो गया। ठीक, this is CHAIN RULE, इसी को हम CHAIN RULE कहते हैं। ठीक है, देख लो जरा इसको जो भी है। चलिए अब देखें जरा आगे, ये वाला क्वेश्चन देखें, y is equal e की power x into sine x। देखें differentiate with respect to x by CHAIN RULE, देखो dy and dx, d n dx और ई एक्स और साइन एक्स, ठीक, ई की पावर में दे रखा है, पूरा फंक्शन को चेक करो किससे मैच कर रहा है ये, d n d x E x क्या होता है आपका ई एक्स, इससे मैचिंग है, ई एक्स का ई एक्स, तो इस एक्स की जगह पर एक्स साइन एक्स लिखा हुआ है, मींस एक्स की जगह पर एक्स इंटू साइन एक्स ये रिप्लेस हो रहा है, तो इसका और एक बार डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। ठीक, तो ये क्या हो जाएगा आगे, तो ये इसका हो जाएगा, फिर ये जो रिप्लेस हो रहा है डी एन डी एक्स और x into sine of x, क्या आगे होगा और नहीं, क्यों, क्योंकि ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है और साइन एक्स ये भी स्टैंडर्ड में, यही रोक दो बस, बस दो का ही प्रोडक्ट रहेगा, ये एंड ये, इन दोनों के बीच में ही बस काम हो जाएगा, एक ये डेरिवेटिव एक ये डेरिवेटिव, इन दोनों का प्रोडक्ट। तो देखिए जरा ई साइन ई एक्स का ई एक्स, तो ई एक्स साइन एक्स का ई एक्स साइन एक्स हो गया बस। अब देखो यहाँ भी एक आप इसको चेक कर सकते हैं, बार बार ये भी तो बोलता था मैं, क्या यहाँ एक्स साइन एक्स का जब भाई इस पूरे का जब डेरिवेटिव हमने निकाला तो एक्स साइन एक्स का हुआ क्या, यहाँ नहीं हुआ ना, यहाँ डिफ्रेंशिएशन यहाँ क्या हुआ, तो बस इसी का तो हम और आगे करते हैं, तो इसका फिर अब देखिए यहाँ पर ये दो फंक्शंस हैं और यहाँ प्रोडक्ट में है फर्स्ट एंड सेकंड फंक्शन, तो यहाँ प्रोडक्ट रूल लगेगा, ये प्रोडक्ट रूल से होगा पहले। तो देखो x and d n d x पहला सेम, सेकंड का डिफरेंशिएशन, फिर second same d n d x पहले का डिफरेंशिएशन। तो देखो ये रहा आपका, ये क्या हो गया, हो गया ई एक्स और साइन एक्स और ये एक्स साइन एक्स का कॉस एक्स और साइन एक्स इंटू एक्स का वन, खत्म मामला। इसको एक साथ लिख दो अब आगे, तो देखो x cos x plus sine x और इसके नहीं ये आपका और ये और इनटू में ई और एक्स और ये साइन एक्स ऐसे लिख दो। This is final answer. ये CHAIN RULE है, ठीक है। तो ये मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये पूरा समझ में आया होगा CHAIN RULE, और बिल्कुल ईजीएस्ट वे था ये समझाने का, बिल्कुल सिंपल वे था, इससे और ज़्यादा सिंपल वे नहीं हो सकता। और दो तरीके से समझा दिया, सब्सटीट्यूशन मेथड और विदाउट सब्सटीट्यूशन। डायरेक्ट, वैसे विदाउट सब्सटीट्यूशन से ही जनरली करते हैं क्वेश्चंस को, ठीक है। तो बस आज के लिए ये इतना ही। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए। Thank you.